Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम psychology for manager का एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो हमें फाइव मार्क्स में और कभी-कभी फिफ्टीन मार्क्स में भी आता है, difference between eustress and distress. ठीक है, तो Distress क्या होता है और eustress क्या होता है, तो हमें ये देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि अगर ये हमें एग्जाम में आ जाए तो हमें इसको कैसे एक्सप्लेन करना है ताकि हमें अच्छे मार्क्स मिले। तो सबसे पहले हम मीनिंग, इन दोनों का हमें मीनिंग लिखना होता है, eustress का और Distress का। आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मीनिंग लिखना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट स्लाइड में eustress का मीनिंग है, ठीक है, देन फिर Distress का मीनिंग है, और उसके बाद उसकी समरी है, एंड उसके बाद क्या है हमारा इसका एग्जाम्पल भी है, और उसके बाद फाइनली जाके हमारा क्या है डिफरेंस है। तो आपका ना जनरली अगर फिफ्टीन मार्क्स में आ जाएगा ना तो आपको क्या करना होता है, एग्जाम्पल भी देना होता है। अगर आपका फाइव मार्क्स में आएगा तो आप सिर्फ मीनिंग दे के दे सकते हो और उसके बाद ये जो डिफरेंस था उसको दोगे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। वो आप अपने अकॉर्डिंग क्या है अपना जैसे भी आपका क्वेश्चन आएगा उस फॉर्मेट में कर लेना। अब हम सबसे पहले देखते हैं eustress. देखो stress क्या है, stress सबसे पहले हमने सेपरेट वीडियो में देखा है, आप उसको चेकआउट कर लेना। ठीक है, stress क्या होता है। अब हमने देखा था कि जनरली हम stress बोलते हैं तो हमें लगता है नेगेटिव वर्ड होगा, बट नो, stress क्या है, पॉजिटिव भी हो सकता है, stress क्या है, नेगेटिव भी हो सकता है। तो जो पॉजिटिव वाला stress है ना बेसिकली उसको कहते हैं eustress, और जो नेगेटिव वाला stress है उसे कहते हैं Distress. ठीक है, तो stress होना ज़रूरी है लाइफ में, क्योंकि कुछ हद तक वो क्या है हमें काम करने में मजबूर करता है। फॉर एग्जाम्पल आप ये वीडियो देखने आए बिकॉज आपका क्या है एग्जाम है। ठीक है, जनरली हम क्या करते हैं तीन चार दिन पहले ही पढ़ते हैं। ठीक है, तो आप तीन चार दिन पहले या फिर जब भी तीन चार महीने पहले जो भी आप आपके सेमेस्टर के बेसिस के अकॉर्डिंग जो भी आपकी डेट शीट होगी उस अकॉर्डिंग आप पढ़ रहे हो, तो आप पढ़ रहे हो। ठीक है, अब मान लो कि आपका एग्जाम है मान लो चार दिन बाद, ठीक है, तो आपने आज खोली ना ये वीडियो, आपने चार महीने पहले क्यों नहीं खोली, क्योंकि सेमेस्टर तो आपका चार महीने पहले स्टार्ट हो गया था, क्योंकि उस टाइम पे आपको क्या था कोई stress नहीं था एग्जाम का। फिर जैसे ही डेट शीट आई तो आपको क्या है stress होने लग गया। अब बताओ कि वो stress नेगेटिव है? नहीं, वो ऐसा stress है जो आपको क्या है परस्यू कर रहा है। ठीक है, आपको ये कह रहा है कि भाई पढ़ ले। ठीक है, तो वो वाला stress होना चाहिए, बिकॉज अगर वो stress ही नहीं होगा आपके अंदर तो आप तो क्या है डेट शीट आ गई फिर भी नहीं पढ़ पढ़ोगे, है ना। तो ये होता है कि जैसे ही डेट शीट आई तो आपने क्या है चलो अब हमको पढ़ना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो और वो करते हैं हम, ठीक है, ये कर रहे हो, तो ये क्या है हमारा stress तो है बट ये positive stress है। ठीक है, और कुछ stress होते हैं नेगेटिव। तो जो पॉजिटिव वाला होता है ना, जो जिसके लिए आप ये पढ़ रहे हो, ठीक है, या जनरली हो सकता है कुछ वैसे पहले भी पढ़ रहे हो, मैं एक जनरल एग्जाम्पल दे रही हूँ। ठीक है, तो eustress का मतलब क्या होता है, eustress क्या है एक पॉजिटिव फॉर्म ऑफ stress है जो क्या है बेनिफिट देती है और मोटिवेट करती है। ऑब्वियसली बात है, आप मोटिवेट, इवन कोई बच्चा रात को भी देख रहा होगा, रात को भी पढ़ रहा होगा, है ना। तो ये क्या है, वैसे आप नॉर्मल सेमेस्टर एग्जाम में आपने तीन चार महीने पहले आ, मतलब सुबह या दिन में भी बड़ी मुश्किल से पढ़ते हैं हम, है ना, उसके बाद फिर अब ठीक है, तो वही है ये आ, सब कि जो eustress है ये एक पॉजिटिव फॉर्म है stress की। ठीक है, जो बेनिफिट जो आपको बेनिफिट देता है, आपको मोटिवेट करता है। ठीक है, ये एक ऐसा काइंड ऑफ stress है जो हेल्प करता है individual की कि वो परफॉर्म करे अपना बेस्ट, ठीक है, और वो अचीव कर सके गोल। Eustress क्या है, टिपिकली शॉर्ट टर्म होता है, ठीक है, कुछ ही टाइम के लिए होता है। अब ऑब्वियस ही बात है ना, अब आप ये देख रहे हो, अब आपका पेपर खत्म हो जाएगा तो वो stress गया, अब दूसरा stress आ जाएगा, ठीक है। या फिर क्या, चलो आपको पूरे ड्यूरिंग एग्जाम भी stress है तो फिर वो खत्म हो जाएगा ना बाद में, ठीक है। तो बोल रहे हैं ये शॉर्ट टर्म होता है and is often perceived as a challenging but manageable. ये क्या है, आपको चैलेंजिंग लगता है, ऑब्वियसली बात है, आपको लग रहा होगा यार इतने सारे क्वेश्चन है कैसे करूँगा क्या करूँगा, बट स्टिल आप क्या कर सकते हो, उसको आप करते हो उसको मैनेज, ठीक है, आप कर लेते हो ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करके, हाँ काम चला लेते हो ना सारे, तो ठीक वैसे ही है ये, ठीक है। तो बिल्कुल आप अपनी ये अभी की सिचुएशन से रिलेट कर सकते हो। Then उसके बाद है हमारा Distress. ये होता है खतरनाक stress. अब ये क्या बोल रहे हैं, distress is a negative form of stress. ये क्या है, नेगेटिव फॉर्म है stress की, ठीक है, जो कि हार्मफुल हो सकती है, ठीक है। It is often associate with feeling of anxiety. और जब ये आता है ना किसी के अंदर तो उस टाइम पे एंजाइटी हो जाती है, डर लगने लग जाता है, फियर लगने लग जाता है, ठीक है। Distress can have a detrimental impact. ये क्या है, आ, मतलब नेगेटिव इम्पैक्ट भी देता है फिजिकली और साइकोलॉजिकली दोनों वे में, ठीक है, और ये लंबा भी चलता है। उसके बाद है हमारा, अब हम इसकी समरी देखें तो इन समरी eustress क्या है, एक positive stress है जो मोटिवेट करता है हमें, इन्हांस करता है हमारी परफॉर्मेंस को। पर जो distress की बात करें तो एक negative stress है जो हार्मफुल है, ठीक है, जो कहीं ना कहीं जो हेल्थ को भी इफेक्ट करता है, ठीक है। जो इन दोनों के बीच में डिफरेंस है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक एग्जांपल भी देख लेते हैं। कह रहे हैं इमेजिन अ स्टूडेंट, वैसे मैंने एग्जांपल दे ही दिया आपको, आप इसमें से देख लेना, ठीक है, और अपने अकॉर्डिंग भी आप लिख सकते हो, अदरवाइज क्या आप यहाँ से देख सकते हो कि गिविंग अ प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन आपको बोल दिया है स्कूल में, ठीक है, तो आपको stress है तो आप उसके बेसिस पे कलेक्ट कर रहे हो डेटा वगैरह आपने बना लिया तो आपने प्रेजेंटेशन दे दी। उसके बाद क्या Distress है कि एक बंदे के एक बंदे की अनएक्सपेक्टेडली क्या है जॉब लॉस लॉस हो गई उसकी, मतलब उसको क्या है नौकरी से निकाल दिया, तो अब क्या है जो वो stress होगा वो Distress होगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है। Then हम आ जाते हैं मेन में कि जो हमारा क्या है डिफरेंस क्या है। तो अब क्या है, देखो अगर मीनिंग आपने अच्छे से सुना स्टार्टिंग में ना तो आप डिफरेंस आप खुद ही करोगे। देखो डेफिनेशन, eustress क्या होता है, positive stress होता है जो बेनिफिशियल होता है और मोटिवेट करता है आपको, ठीक है। और distress क्या होता है, जो नेगेटिव होता है, जो आपके लिए हार्मफुल हो सकता है, ठीक है। Then effective on performance, अब अब परफॉर्मेंस में कैसा इफेक्ट होगा, ऑब्वियसली बात है eustress का पॉजिटिव इफेक्ट होगा, ठीक है, आपकी परफॉर्मेंस बढ़ती है। पर distress होता है जो वो क्या है आपकी प्रोडक्टिविटी को डाउन कर देता है, ठीक है। फिर रिस्पॉन्स का, रिस्पॉन्स की बात करें तो eustress में आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है, अगर ये stress होता है आपको। और distress में क्या है आपको नेगेटिव रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद इमोशनल एक्सपीरियंस का मतलब इमोशनली एक्सपीरियंस कैसे होगा, आपको यहाँ पे क्या है एक्साइटमेंट भी होगी, अंदर से एंथुजियाज्म भी लगेगा, फुलफिलमेंट भी होगा, चैलेंजिंग भी लगेगा। बट distress में उस टाइम पे क्या फीलिंग आएगी, फियर की, ठीक है, एनजाइटी की। Then perception कैसे लेते हैं हम stress को, कह रहे हैं generally perceive as a challenging. हम ना जो stress होता है ना उसको हम कैसे क्या कैसे लेते हैं, ठीक है, हम बोलते हैं यार चैलेंजिंग है बट मैनेज कर लेंगे, ठीक है। पर जो distress होता है उसमें क्या है परसीव, उसको हम एकदम डर की तरह कि भाई ये थ्रेट कर सकता है, ये तो हमारे लिए मुश्किल है, ठीक है, तो उसको बड़ा मुश्किल हो जाता है मैनेज करना। Then psychological impact क्या होता है, इसका जो हमारा stress है उसका पॉजिटिव इंपैक्ट होता है हमारे हेल्थ में, ठीक है, या फिर ये भी कह सकते हैं कि पॉजिटिव नहीं होता है तो फिर कुछ नेगेटिव भी नहीं होता, बट इसका नेगेटिव इंपैक्ट हो जाता है distress का। Then example देखें तो अगर हम eustress का एग्जाम्पल देखें तो स्टार्टिंग अ न्यू जॉब, अब मान लो कि आपकी जॉब लगी है, ठीक है, तो उस टाइम पे आपका पहले दिन जाना है आपने, तो आपको लग रहा है यार कौन कैसे होंगे ना लोग वहाँ पे, कैसा प्रोजेक्ट कैसे हम करेंगे हैंडल, ठीक है, क्या हमें आ जाएगा नहीं आएगा, तो आपको चैलेंजिंग लग रहा है, बट स्टिल आप मैनेज कर लोगे और आपको क्यूरियोसिटी होगी, ठीक है। तो ये होता है हमारा पॉजिटिव stress का एग्जांपल। पर जो negative stress का एग्जांपल है तो यहाँ पे बोला भी हुआ है कि मतलब कोई भी जैसे फॉर एग्जांपल वही जॉब अनएक्सपेक्टेड जॉब लॉस हो गई किसी की, तो वो क्या है कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट करता है, ठीक है। Distress का एग्जांपल वो है, ठीक है। तो ये हमारी वीडियो थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और चैनल को चेकआउट कर लीजिएगा बिकॉज उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डले हैं साइकोलॉजी फॉर managers के। तब तक के लिए थैंक यू।